तो जय हिंद मेरे प्यारे साथियों। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी भर्ती के बारे में बताने वाला हूं जिसके बारे में 90% बच्चे बिल्कुल भी नहीं जानते हैं। और देखिए काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं ना जो कि वीडियो के कमेंट सेक्शन में आ करके उल्टे सीधे कमेंट्स करते हैं, कहते हैं कि सर फेक वीडियो बनाते हैं, भर्ती नहीं आई है, इसका नोटिफिकेशन कहाँ है। उन सभी लोगों से एक बार मैं कह देना चाहता हूँ कि यार जितने भी लोग कहते हैं ना कि सर आप फेक वीडियो बनाते हो, उनसे बस एक निवेदन है मेरा कि आप सभी लोग एक बार मेरे टेलीग्राम चैनल पर भी विजिट कर लीजिए, तो आपको मालूम चल जाएगा कि जितने भी वीडियो मैं बनाता हूं, जिस भी भर्ती के बारे में मैं आपको जानकारी देता हूं, सभी का ऑफिशियल नोटिफिकेशन मैं आपको प्रोवाइड करता हूं अपने टेलीग्राम चैनल पर। उसके अलावा अप्लाई का लिंक भी प्रोवाइड करता हूं। तो ये जो ज्ञानी लोग जो है ना, जो कि वीडियो के कमेंट सेक्शन में आते हैं और कहते हैं कि सर फेक वीडियो बनाते हैं, उनके लिए मैं कहना चाहूँगा कि यार पहले आंखें खोलिए आप लोग, ठीक है ना। उसके बाद जो है आप लोग कमेंट किया कीजिए कि हाँ जो मैं कमेंट कर रहा हूँ वो सही कर रहा हूँ कि नहीं कर रहा हूँ। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ भारतीय पशुपालन विभाग में ये जो नई भर्ती आई है उसके रिगार्डिंग में। देखिए नंबर ऑफ टोटल पोस्ट की अगर मैं बात करूंगा तो 1125 पदों पर यह भर्ती आई हुई है। तीन अलग अलग प्रकार के पदों पर यह भर्ती आई हुई है। और मैं आपको बता रहा हूं दोस्तों, जितने भी बच्चे वीडियो को देख रहे हैं ना, इनमें से 80% बच्चे वीडियो को पूरा नहीं देखेंगे, मुझे मालूम है, क्योंकि लोग अपने आप को कुछ ज़्यादा ही होशियार समझते हैं, इस वजह से बस मेन वजह यही है। और कुछ लोग ये भी सोचते हैं कि नहीं भर्ती फेक है, मैं तो बस जो मन में आता है वो बोलता रहता हूँ। कुछ लोग के मन में ऐसा भी चलता है, तो ठीक है, आपके मन में जो भी चलता हो वो चले, ठीक है। लेकिन जो लोग सीरियस से इस वीडियो को अंत तक देखेंगे ना, उसको इस भर्ती के रिगार्डिंग में ए टू जेड सारी जानकारी आपको जो है इस वीडियो में मैं आपको प्रोवाइड करूंगा, ठीक है। आइए कंटिन्यू करते हैं। देखिए नंबर ऑफ टोटल पोस्ट की तो मैंने आपको बता दिया है कि 1125 पदों पर यह भर्ती आई है, जो कि भारतीय पशुपालन विभाग की तरफ से यह भर्ती निकल करके आई हुई है। पद की अगर मैं बात करूंगा तो तीन अलग अलग प्रकार के पद पे भर्ती आई है। केंद्र प्रभारी नंबर वन की बात करूंगा तो केंद्र प्रभारी के पद पे भर्ती आई है, जिसमें नंबर ऑफ टोटल सीटें 125 है। देखिए अगर आपको कैटेगरी वाइज सीट अगर देखना हो ना, तो आप लोग मेरे टेलीग्राम चैनल पर विजिट कीजिएगा, क्योंकि इस वैकेंसी का जो नोटिफिकेशन है वो मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर डाल दूंगा। वहां पर अलग अलग कैटेगरी में कुल कितनी सीटें हैं सारा डिटेल उसमें दिया गया है, क्योंकि यहां पर अगर बताने लगूंगा तो वीडियो काफी ज्यादा लंबा हो जाएगा, ठीक है ना, और यहां पे जगह भी नहीं है। दूसरी चीज अगर मैं बात करूंगा केंद्र विस्तार अधिकारी के, तो इसमें नंबर ऑफ टोटल सीटें 250 है। और केंद्र सहायक की मैं बात करूंगा तो इसमें सबसे ज्यादा नंबर ऑफ सीटें हैं, यानी कि 750 सीटों पर केंद्र सहायक में भर्ती आई हुई है, ठीक है ना। तो ये तीन प्रकार के अलग अलग प्रकार के पदों पर भर्ती आई हुई है। देखिए दोस्तों यहाँ पे मैं आपको क्वालिफिकेशन भी बता दे रहा हूं कि क्या योग्यता होना चाहिए जिससे कि आप जो है इस वैकेंसी के लिए एप्लीकेबल होगे। तो अगर आप केंद्र प्रभारी के लिए अप्लाई कर रहे हो तो ग्रेजुएशन होना चाहिए किसी भी स्ट्रीम में, यानी कि बीए, बीएससी, कॉम किसी भी सब्जेक्ट से अगर आपने किया हो, पास हो, तब जाकर के आप केंद्र प्रभारी के लिए अप्लाई कर सकते हो। उसके अलावा केंद्र विस्तार अधिकारी की मैं बात करूंगा तो उसमें क्वालिफिकेशन 12वीं पास मांगा जा रहा है। 12वीं में आपके चाहे कितने भी परसेंटेज हो, किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है, आप यहां पर अप्लीकेबल हो, ठीक है ना, क्योंकि यहां पे परसेंटेज के बारे में नहीं बताया गया है। इसके अलावा केंद्र सहायक की मैं बात करूंगा तो सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ टोटल सीटें इसी में है और सबसे ज़्यादा बच्चे इसी पद पे भी अप्लाई करेंगे। इसमें क्वालिफिकेशन की मैं बात करूंगा तो अगर आपने कहीं से भी 10वीं पास कर रखी हो ना, तब जाकर के आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब काफ़ी सारे बच्चों का ये सवाल होता है कि सर ये बताइए जॉब लोकेशन कहाँ पे होगा, मैं इस राज्य से आता हूँ, मैं अप्लाई कर पाऊँगा कि नहीं। तो दोस्तों मैं आपको क्लियर कर देना चाहता हूँ कि ऑल इंडिया के मेल और फीमेल कैंडिडेट के लिए ये भर्ती निकाली गई है, ठीक है ना। तो आप किसी भी राज्य से देख रहे हो, आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। आगे चल के मैं अभी आपको बताऊंगा कि किस प्रकार से आपको आवेदन करना है, नोटिफिकेशन कहाँ मिलेगा, Apply Link भी मैं आपको प्रोवाइड करूंगा, ठीक है ना। बस थोड़ा सा आप लोग सब्र रखिए, थोड़ा सा जो है धैर्य रखिए आप लोग, ठीक है। आवेदन की अगर मैं बात करूंगा तो ऑलरेडी इसका ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट हो चुका है। 21 मार्च 2024 लास्ट डेट है। तो दोस्तों आज 14 मार्च हो गया है, तो अभी भी आपके पास 7 दिन का समय बचा है। अगर आप चाहेंगे तो आप जो है ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे और पूरी तरीके से ये ऑनलाइन भर्ती है, ऑफलाइन मत ढूंढने लग जाइएगा, पूरी तरीके से ऑनलाइन भर्ती है। अगर आप अपने मोबाइल से अप्लाई नहीं कर सकते हो तो आप साइबर कैफे चले जाइएगा, वहां से जाकर के आप ऑनलाइन आवेदन जो है कर सकते हो। अप्लाई का जो लिंक है ना वो भी मैं आपको प्रोवाइड करवाऊंगा, ठीक है ना। अब एज क्राइटेरिया के बारे में समझ लेते हैं कि सर ये बताइए कि एज क्राइटेरिया कितना मांगा जाएगा। तो दोस्तों अगर आप केंद्र प्रभारी और केंद्र विस्तार अधिकारी के लिए अप्लाई करते हो तो इसमें जो एज का क्राइटेरिया है वो मिनिमम 21 साल रखा गया है और मैक्सिमम 40 साल के अंदर होना चाहिए। और ये मैं आपको बता रहा हूँ जनरल कैंडिडेट का। उसके अलावा अगर आप ओबीसी हो तो उसमें 3 साल का आपको छूट दिया जाएगा, एससी एसटी कैटेगरी को यहाँ पर 5 साल का छूट दिया जाएगा, जैसा कि यहाँ पर रिलैक्सेशन में बताया गया है, ठीक है। और अगर आप केंद्र सहायक के लिए अप्लाई करते हो तो इसमें जो एज का क्राइटेरिया है वो मिनिमम एज 18 साल मांगा जा रहा है और मैक्सिमम एज आपका 40 साल के अंदर होना चाहिए, तब जा करके आप जो है केंद्र सहायक के पद पर अप्लाई कर सकते हो। अब मैं आपको बता देना चाहता हूं आवेदन शुल्क के बारे में कि जब आप ऑनलाइन आवेदन करने जाओगे तो आपसे कितना पैसा लिया जाएगा, कितना फीस लिया जाएगा। तो दोस्तों अगर फीस की मैं बात करूंगा ना तो थोड़ा सा यहाँ पर फीस जो है वो ज़्यादा लिया जा रहा है। अब देखिए केंद्र सरकार की तरफ से जो है ये भर्ती आई है तो समझ लीजिए कि यहाँ पर थोड़ा सा बच्चों के साथ यहाँ पर नाइंसाफ़ी हो रही है, ये मैं कहूँगा, क्योंकि देखिए बच्चे जो गरीब बच्चे हैं ना, जो मिडिल क्लास फैमिली से आते हैं, वो इतना ज़्यादा पैसा अफोर्ड नहीं कर पाएंगे यार जितना कि यहाँ पर दिया गया है, ठीक है ना। देखिए केंद्र प्रभारी के लिए अगर आप अप्लाई करते हो तो इसमें फीस के तौर पर नौ सौ रुपए रखा गया है, करीब करीब एक हज़ार के आसपास बताइए यहाँ पर फीस रख दिया गया है। तो कौन बच्चे ही अप्लाई करेंगे, मैं आपको बता रहा हूँ हंड्रेड परसेंट बच्चे अगर वीडियो को देखेंगे ना तो उसमें मात्र दस परसेंट बच्चे ही ऐसे होंगे जो कि अप्लाई करेंगे, बाकी नाइन्टी परसेंट बच्चे ऐसे होंगे जो कि अप्लाई नहीं कर पाएंगे क्योंकि उनके पास पैसे नहीं हैं। मैं जानता हूं कि वे बच्चे जो कि स्टडी करते हैं, पढ़ाई करते हैं, मिडिल क्लास फैमिली से आते हैं ना यार, उनके पास इतने पैसे नहीं होते हैं कि ये नौ नौ साढ़े नौ नौ सौ रुपये जो है वो दे दे फॉर्म अप्लाई करने के लिए, ठीक है ना। तो सरकार को ये चाहिए कि यहाँ पर थोड़ा फीस जो है कम रखा जाए, लेकिन अब जो चीज़ है वो यही है दोस्तों जो मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए अगर आप सक्षम है तो अप्लाई कीजिएगा, अदरवाइज़ कोई बात नहीं है, ठीक है। केंद्र विस्तार अधिकारी के अगर पद पे आप अप्लाई करना चाहते हो तो इसमें आपका फीस आठ सौ छब्बीस रुपये लगेगा। उसके अलावा केंद्र सहायक के लिए अगर आप अप्लाई करते हो तो सबसे कम जो फीस है वो इसी में रखा गया है, सात सौ आठ रुपये फीस जो है आपका लगेगा ऑनलाइन आवेदन करते समय। और ये सभी कैटेगरी वालों के लिए है, मतलब आप किसी भी कैटेगरी के अंतर्गत आते हो, general, OBC, EWS, SC, ST सभी कैटेगरी वालों के लिए यहाँ पर इतना शुल्क रखा गया है। काफ़ी सारे बच्चों का ये सवाल होगा कि सर ये बताइए कि जॉब लोकेशन जो है वो कहाँ पे होगी। तो दोस्तों ऑल इंडिया में यानी कि पूरे भारत देश में आपको कहीं भी जॉब लोकेशन दिया जा सकता है, आपको जॉब दिया जा सकता है, ठीक है ना। तो ये मत सोच के चलिए कि आपको अपने ही राज्य में मिलेगा। अगर आपके अपने राज्य में अगर मान लीजिए नंबर ऑफ टोटल सीटें खाली होंगी, रिक्त होंगी, आपने वहाँ से अप्लाई किया होगा यानी कि आपने वहाँ से प्राथमिकता दिया होगा, तो हो सकता है कि आपको अपने स्टेट में ही आपको जो है जॉब मिल सके, ठीक है। अब मैं आपको बताऊंगा सैलरी के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पर तीन अलग अलग प्रकार के पद पे भर्ती आई हुई है, इसलिए तीनों का सैलरी जो है ना वो मासिक वेतन के रूप में अलग अलग दिया जाएगा। कितना दिया जाएगा? तो अगर आप केंद्र प्रभारी के लिए अप्लाई करते हो तो जो आपका मासिक वेतन होगा वो तैंतालीस हजार पाँच सौ रुपये निर्धारित किया गया है। उसके अलावा अगर आप केंद्र विस्तार अधिकारी के पद पे चयनित होते हो तो इसमें जो आपका मासिक वेतन मिलेगा वो मिलेगा चालीस हजार पाँच सौ रुपये। और उसके अलावा दोस्तों अगर आप केंद्र सहायक के पद के लिए अप्लाई करते हो और इसमें अगर चयनित होते हो तो इसमें आपको जो मासिक वेतन के रूप में सैंतीस हजार पाँच सौ रुपये दिया जाएगा। तो ये तीन अलग अलग प्रकार के पद हैं और उसी हिसाब से यहाँ पर सैलरी जो है रखी गई है। आइए दोस्तों अब आगे बढ़ते हैं। मैं आपको बता दूंगा कि भर्ती प्रक्रिया जो है इसमें किस प्रकार से आपका होगा, यानी कि सिलेक्शन प्रोसेस जो है ना वो किस प्रकार से होगा। तो दोस्तों सबसे पहले इसमें आपका रिटन एग्जाम होगा, यानी कि लिखित परीक्षा होगा। जी हाँ दोस्तों, इसमें आप लोग ये मत सोच लीजिएगा कि मेरिट के आधार पर यहाँ पे सिलेक्शन होने वाला है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। लिखित परीक्षा होगा सबसे पहले। और देखिए अगर आपको सिलेबस के बारे में जानना है ना तो आप लोग चले जाइएगा मेरे टेलीग्राम चैनल पर। टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी डाल रखा है, वहां पर इस वैकेंसी का नोटिफिकेशन मैं डाल दूंगा और नोटिफिकेशन में पूरी अच्छी तरीके से वहां पर बताया गया है कि किस सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चन पूछे जाएंगे, कितने समय का मतलब कितना समय लिया जाएगा आपको एग्जाम देने के लिए, निगेटिव मार्किंग होगा कि नहीं होगा, सारा जानकारी वहां पर दिया गया है। तो एक बार आप लोग नोटिफिकेशन को जरूर से जरूर देख लीजिएगा, ठीक है ना। तो सबसे पहले आपका रिटन एग्जाम होगा, उसके अलावा साक्षात्कार जिसे हम लोग इंटरव्यू के नाम से जानते हैं, इंटरव्यू होगा।
और बाद में आपका दस्तावेज सत्यापन होगा, यानी कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो है डीवी में अगर सब कुछ सही पाया जाता है तो फाइनली आपका वहां पर ज्वाइनिंग जो है आपको दे दिया जाएगा। अब मैं आपको बता देना चाहता हूं आवश्यक दस्तावेज के बारे में जो कि आपके पास होना चाहिए ऑनलाइन आवेदन करते समय ही भी, और जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा तब भी आपका ये दस्तावेज लगेगा। तो क्या दस्तावेज होना चाहिए, तो सबसे पहले नंबर की बात करूंगा तो शैक्षणिक योग्यता आपके पास होना चाहिए। आपने देखिए जो भी आपके पास डिग्री हो, हाई स्कूल, इंटर या फिर अगर आपने स्नातक यानी कि ग्रेजुएशन पास कर रखा हो तो आपके पास शैक्षणिक योग्यता यानी प्रमाण पत्र ये होना चाहिए जो कि ऑनलाइन आवेदन करते समय लग, लगेगा और उसके अलावा डीवी के टाइम पे भी आपका देखा जाएगा। दूसरे नंबर की मैं बात करूंगा तो कास्ट सर्टिफिकेट यानी जाति प्रमाण पत्र होना चाहिए। यूआर कैंडिडेट का जो है यहाँ पर जाति प्रमाण पत्र नहीं लगेगा, बाकी आप किसी भी कैटेगरी के अंतर्गत आते हो ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, एससी, एसटी, तो आपका यहाँ पर कास्ट सर्टिफिकेट जो है देखा जाएगा। उसके अलावा निवास प्रमाण पत्र, जहाँ के आप परमानेंट निवासी हो वो भी आपका सर्टिफिकेट यहाँ पर देखा जाएगा, ठीक है ना। उसके अलावा दोस्तों आधार कार्ड यानी कि जो ओरिजिनल आधार कार्ड है वो आपके पास होना चाहिए या फिर पहचान पत्र होना चाहिए। देखिए पहचान पत्र या फिर आधार कार्ड दोनों में से एक चीज़ आपके पास होना चाहिए, ठीक है ना, जो कि आपके आइडेंटिफाई को जो है वो दर्शाता है। उसके अलावा दोस्तों अगर आगे मैं बात करूंगा तो डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए और रोजगार पंजीयन प्रमाण पत्र यानी कि जो आप एप्लीकेशन रजिस्टर्ड करोगे ना, रजिस्ट्रेशन जो आप करोगे उसका भी आपके पास प्रिंट होना चाहिए। तो इतने सारे जो है आवश्यक दस्तावेज आपके पास होने चाहिए डीवी के टाइम पे, और जब ऑनलाइन आवेदन करने जाओगे तो यही दस्तावेज जो है आपका देखा जाएगा, ठीक है ना। अब दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूं Apply Link के बारे में। तो देखिए इस भर्ती का, ये जो भारतीय पशुपालन विभाग में भर्ती आई है, इसका Apply Link मैं अपने टेलीग्राम चैनल पे डाल दूंगा और साथ में नोटिफिकेशन भी डाल दूंगा, और हो सकता है तो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी अप्लाई का लिंक डाल दूंगा, जिससे कि आप अपने मोबाइल से ही अप्लाई कर सकते हो। लेकिन मेरी मानिएगा एक सलाह मैं आपको देना चाहता हूँ कि अगर आप इंटरेस्टेड हो इसमें अप्लाई करने के लिए, आपके पास शैक्षणिक योग्यता है, तो आप अपने मोबाइल से बिल्कुल भी अप्लाई मत कीजिएगा, चले जाइएगा साइबर कैफे, वहाँ से जा करके अप्लाई कीजिएगा। अदरवाइज होगा क्या कि आप जो है अपने मोबाइल से अप्लाई करोगे तो कुछ ना कुछ गलती जरूर कर दोगे, इसलिए साइबर कैफे से जा करके आपको ऑनलाइन आवेदन करना है। तो दोस्तों यही सारा सब कुछ जानकारी देना था। मुझे लगता है कि आपका किसी प्रकार का कोई भी डाउट जो है नहीं रह गया होगा। फिर भी अगर कोई डाउट रह गया होगा तो आप जो है वीडियो में, वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो, मैं उसका रिप्लाई देने का भी पूरा पूरा कोशिश करूंगा। तो दोस्तों यही सारा सब कुछ जानकारी देना था। बाकी वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलूंगा किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।